नमस्कार दोस्तों अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था एक बिहारी सौपरभारी एक दिन में उस वीडियो को पांच मिलियन लोगों ने देखा लाखों लोगों ने शेयर किया और हजारों लोगों ने मुझे कॉमेंट करके एक बात कही किसर कुछ किलोमेटर पर बोली बदल जाती है वैसे तो हमारे देश में हर राज्य की अपनी अलग खासियते हैं ऐसा ही एक राज्य है पश्यम बंगाल जिसकी खासियत पूरे विश्व में प्रसिद्ध है एक मशूर कवी ने कहा बांगला मोदेर भाषा बांगला मोदेर आशा और पश्यम मंगाल की सीमा पाँच राजियों से लगती है उडीसा, जारकंड, सिक्किम, असम और बिहार और अंतररास्टी सीमा तीन देशों से लगती है नेपाल, भूटान और बांगला देश पश्यम मंगाल की राजधानी कोलकता है और कोलकता एक ऐसा शहर है जिसका हर रंग निराला है ये राजधानी City of Joy के नाम से भी जानी जाती है और ये भारत की third metropolitan city है होगली नदी के किनारे बसा हुआ ये शहर 1772 से 1911 तक भारत की राजधानी था क्योंकि ब्रिटिश सरकार के लिए ये व्यवसाय का सबसे बड़ा केंद्र था दोस्तों बंगाल के लोग स्वाभिमानी, निस्ठावान और दिलेर होते हैं एक बार की घटना है 21 फरवरी 1952 को धाका युनिवर्सिटी के students ने बांगला भाषा को पाकिस्तान में सम्मान दिलाने के लिए एक movement चलाया और इस movement में बहुत सारे students की मृत्ति हो गई और इस घटना को देखते हुए 21 फर कि बंगाल के लोग किसी भी जगह रहें वो अपने घर में बैंगॉली लेंगेज ही बोलते हैं और अपने बच्चों को भी बैंगॉली ही सिखाते हैं ये है भाषा से असले प्यार आपको ये जानकर हैरानी होगी कि बैंगॉली लोगों का भाषा के प्रति प्यार होने की वजह से पूरे विश्व में जैसे इंडिया, बांगला देश, पाकिस्तान, चाइना, जापान, फिलिपिन, थाइलेंड, जर्मनी, USA, ब्रेटेन, इन सभी देशों में बांगला भाषा के रेडियो स्टेशन है और यहां पर बैंगॉली नियूस पेपर हमेशा मिलता है और आपको यह भी पता होना चाहिए कि भारत का राष्ट्रेगान, जनगन मन, रविंदर नाथ टैगोर ने और भारत का राष्ट्रेगीत, वंदे मातरम, बंकिम चंडचटोपा ध्याय ने लिखा और पहली बार यह बंगला भाषा में लिखा गया था और बाद में इसका हिं भी बंगाल में हुआ है, इसके अलावा बंगाल के लोग अलग-अलग शेत्र में महारत हासिल कर चुके हैं, जैसे कवी, चित्रकार, कलाकार, गीतकार, संगीतकार, साहित्यकार और बड़े-बड़े विद्वान लोग बंगाल से हैं, रविंदर नाथ टैगोर एशिया के पहले व्यक्ति थे, जिन्हें नोबल प्राइज मिला, इसके अलावा भारत के पहले इंडोलोजिस्ट, राजेंदर लाल मित्रा, और भारत की पहली महिला ग्रेजवेट, चंदर मुखी बासू थी, सत्य जीत रे भारत के पहले ऐसे फिल्मेकर हैं, जिन्हें लाइफ टैम और भारत रत्म की अगर मैं बात करूं, तो विधान चंदर राय, सत्य जीत रे, अरुन असफ अली, रवी शंकर और प्रडव मुखर जी इनमें शामिल हैं, और तो और फिल्म जगत में भी बंगाल के लोगों का वर्चस हो है, कई महान एक्टर बेंगॉली फैमिली से आते हैं, जैसे किशोर कुमार, अशोक कुमार, सरमिला टैगोर, जया बच्चन, रानी मुखर जी, काजोल, मिथुन चक्रवर्ती, इसके अलावा लिस्ट तो बहुत लंबी है, लेकिन केवल एक्टिंग नहीं, कला के हर शेत्र में लोग वेस्ट बेंगॉल से आते हैं, जैसे फ सिंग, मन्ना डे और अभिजीत, यहां तक की महान जादुगर, PC सरकार और PC सरकार जूनियर ने लोगों के दिलों पर राज किया है, देश के पूर्व राष्ट पती, प्रणम मुखर जी और देश की सेवा में समर्पित, बहुत सारे लोग, पश्चिम बंगाल से आते हैं, जैसे इंडियन नेशनल आर्मी के फाउंडर नेताजी सुबास चंद्र बोष, खुदी राम बोष, श्यामा प्रसाद मुखर जी, सुर्ती सेन, रविंदर नाट टैगोर, एर फोर्स के एर मार्शल सुबृतो मुखर जी, स्वामी विवेका नन, राम कृष्ण परमहंस, र बंगाल के लोग आगे हैं, सुबृतो राय, सहारा इंडिया के फाउंडर, अशोक सेखर गांगुली, हिंदुस्तान यूनिलिवर के चेर्मेन, सुभी राहा, ONGC के चेर्मेन, भासकर प्रमानिक, माइक्रोसफ्ट इंडिया के चेर्मेन, अमर बोस, बोस स्पीकर और साउं स्टेडियम, इंडिन गार्डन भी पश्चिम बंगाल में हैं, 12 महीने में 13 से अधिक फेस्टिवल होने की वज़ास से पश्चिम बंगाल को भारत की सांस्कृतिक राजधानी भी कहा जाता है, और सेप्टेंबर अक्टूबर में तो पूरे विश्व से दुरगा पूजा म मनाते हैं, ट्राम की सावारी हो या हुगली नदी में नाव की सावारी सब कुछ बहुत अद्बुत है, तात की साड़ी, बंगाल का भोजन, बंगाल की मिठाई और बंगाल के डार्जलिंग की चाय सभी का मन मोह लेती है, बंगाल के बारे में जानने को और बहुत कुछ है जो इस वीडियो में छूट गया है कॉमेंट में आप लिखकर ज़रूर बताएं कि बंगाल की कौन-कौन सी विशेष्थाएं और खासियत हैं ताकि बाकी लोग भी कॉमेंट पढ़कर बंगाल के बारे में जान सके बंगाल की इन विशेष्थाओं को हर राज्य का व्यक्ति जाने इसलिए इस वीडियो को उनके साथ ज़रूर शेयर करें और कॉमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं कि आप अगला वीडियो किस विशेपर चाते हैं स्वस्त रहें मस्त रहें मैं डॉक्षर मित्माईश्वरी आप किस नर्य भविश्य की कामना करता हूँ जय हिंद जय भारत